अब लोग स्वाच्छे होंगे तो चलिए शुरू करते आज मैं बनाने वाली हूँ बहुत ही हेल्दी और बहुत ही तेस्टी मिठाय बोल सकते भर्फी बोल सकते मखाने मखाने ले लिया मखाने और इदर टाइफुर लिया मैंने आप जो भी राइफुर्ट खाना पसंद करत दोकिर यह मैंने डिंग डिंग ले लिया इसको दीडियए निया आप लोग क्या वोलते एप यह सब काड़ाय चाड़ा दिया सबसे पहले माखा नी जो है उसको रोष्ट कर लेंगे इस में घी भागरा को चाहिए इसे प्रेंगे घी भागरा इसलिक दें का दाने कियोंकि माकरा इस में इस में फुर्णाओ जो बाद में पहले पर आद नहीं प्रेंगे मंखाने के लिए 3-4 मिली लगेगा तो मंखाने को निकाल लेगे बाफिजी से भून लेगे मंखाने को निकाल लिए इधर मैंने जो बादाम कटके रखा आप चाहे तो एक सब भून सकते या अलाक अलाक अब की मज़ी इधर बादाम काजू और पंकिन शिख जो भी है यह पहले में भून लोगे इसमें एक से दो चमजी इतना घी जादा ज़रत नहीं है हलका सा भून लेंगे घी की जो रद लास्ट में है तो पहले इसको हलका सा रोष्ट कर देते हैं हलका सा रोष्ट इसलिए कर रहें क्यूंकि ड्राइफूट को थोड़ा सा घी में रोष्ट कर लेंगे इसका खुजबू और टेश्ट जादा अच्छा लगता इस तरह से बन जादा सा भूल लूगे इसमें मैं घी बादा एड नहीं करेंगे इसमें अब हमारे जो टिंक है या गोल जोड़ी तो बोलो इसको फ्राइब करने के लिए अभी मैं घी एड कर दूंगे तेन से चार चमज इतना इसको भी मैं आथे से भूँलेंगे अच्छी से घरम हो गय जादा नहीं यह मैंने सो ग्राम इतना लिया इतना नहीं चाहिए इसको ग्यास को श्लो राचे और आच्छे से फूलने तक इसको अच्छे से भून लीजिए डिंग पी हमारा आच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गया अभी निकाल लेंगे माखाने को पहले मैं पीस लोगी और मीठे के लिए मैं इदर लिया खजूर मिठा गूर या चीनी में कुछ भी एनने करोगी इसको भी पीस लेंगे और माखाने को भी पीस लेंगे पहले दोनों पीस के में रेटी कर लोगी माखहयना मैंने इस तरह से पाउडर बना लिया हीत। मैं ने खजूर में थोड़ी सी पाणी एड़ी किया इसमें 5-5 L-5 जी के टाना इसमें ठोड़ी और में खुमालोगी मिकस दू Organization मैंने ग्यास को ओन कर दिया अभी हमने जो खजूर को मिक्सी में खुमा लिया इसको मैं थोड़ा सा गरम कर लूँगे क्यूंकि हम गूर या चीनी कुछ भी आड़ नहीं कर रहे तो इसको थोड़ा सा स्टिकी नेस आने के लिए थोड़ा पका लेंगे पूरा टांसफर कर लिया इधर हमने जो मखाने पाउडर बना के रखा वो डाल दो इस दिवाली में अगर इस तरह का हेल्थी मिठाई आप मेहमान को दे सकते घर में खा सकते इतना हेल्दी चीसे हो जाए तो फिर क्यावाथ है अच्छे से मीक्स कर लिए इसमें मैं एड़ करूंगी दो से तीन चमाच मिल्क पाउडर मिल्क पाउडर डाले से ना मिठाई में बहुत अच्छा तिंस्टर फ्लेबर आएगा अच्छा से मिक्स कर लोगों तो गयास को आप कर देंगे अभी इसमें मिक्स करने जैसा कुछ नहीं है पहले नीचे उटा लेते हुआ ज़ा जो आमने गोन को प्राइब करके रखा इसको मैं हाथ से तोल लूगे मिक्सी में नीचे में करेंगे ना फिर एक तम से पाउडर हो जाएगा ऐसा नहीं चाहिए थोड़ा सा मोटा मोटा रहेगा चलेगा अच्छा लगेगा इस तार से हाथ से थोड़ा सा मैस कर लेग इस इधार हमें जो ड्राइब पूर रखा वो भी डाल देगे पर यह लाश्ट में थोड़ा सा चाहिए मुझे तो पहले आच्छे से मिक्स कर लेगे यह मर्स था हमारा हेल दी दिंग और मखाने का बर्फी पांद के रेडी हो गया अच्छे से मिक्स कर लिए पहले गरम है अच्छे से मिक्स हो गया अभी एक बर्टन में में टांस पर लोगी अच्छे से ठंडा हो गया अभी लाद्टो का से दे दूए में आप अपने साब से जो भी सेब देना चाहते है दे सकते क्या कर दितना तो तो गाइस हमारा मुखाने और बिंग का लट्टो बनके रेडी हो गया एक दम बहुत हेल्दी और बहुत टेश्टी बीना बूर बीना चिनीगा तो रेसिपी आप लोगों को अच्छा लगी है लाइप कमेंट सब्सक्राइब जोड़ कीजिए दोस्तों में सेयर कीजिए कमें करके जोड़ बताएगा वीटियो कैसा लग रहा अच के लिए बाइप यह में लेगी ना वीटो के साथ कि अज़ा आप कि अज़ा आप